नमस्कार किसान भाइयों, मंडियों के भावों पर एक नज़र डालेंगे क्योंकि रविवार की छुट्टी के बाद आज अधिकतर मंडियां खुल जाएगी और और बड़ी बात यह है, आज मंडियों में तेजी के साथ कारोबार होने की उम्मीद है क्योंकि पिछले सत्र के दौरान आपने सोशल मीडिया पर देखा होगा नोखा की मंडी में इसबगोल पच्चीस हजार पाँच सौ रुपये में भी बिकी है। हालांकि ऐसा नहीं हुआ है कि सभी किसानों को इसबगोल का भाव पच्चीस हजार पाँच सौ रुपये मिला, लेकिन कुछ मंडियों में जहां बोली लगती है तो इस प्रकार नोखा की मंडी में एक ढेरी की बोली पच्चीस हजार पाँच सौ रुपये में भी लगी है। और यह कहीं ना कहीं इसबगोल किसानों के लिए अच्छे संकेत है कि आने वाले दिनों में इसबगोल के भाव में जबरदस्त तेजी देखी जा सकती है। फिलहाल इसबगोल और जीरा को लेकर काफ़ी सारी चर्चाएं हो रही है। पिछले सप्ताह में नागौर मेड़ता में मसाला फसल जीरे ने अब तक के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। इसका अधिकतम भाव इकतालीस हजार रुपये प्रति क्विंटल पर पहुंच गया था। और आज जब मंडियां खुलेगी तो सबसे ज्यादा नजर इसबगोल और जीरे के भाव पर ही रहेगी, क्योंकि आज सप्ताह का पहला दिन है और आज अगर इसबगोल और जीरे के भाव में तेजी नजर आ जाती है तो इस पूरे सप्ताह में तेजी की उम्मीदें कायम रहेगी। और आपको बता दूं, यह सप्ताह इसबगोल, गेहूं, जीरा, चना के भाव को एक नई दिशा दे सकता है। अब देखिए इसबगोल के भाव कहां तक जाएंगे यह अभी कुछ कहा नहीं जा सकता। जीरे के भाव कहां पर पहुंचेंगे इसके बारे में भी कहना जल्दबाजी होगी, लेकिन उम्मीद है कि आने वाले दिनों में गेहूं से लेकर इसबगोल और जीरा में जबरदस्त तेजी देखी जा सकती है। और आज मंडियां खुल गई है, भाव किस तरफ जाते हैं, क्या आज भी भाव में जबरदस्त उछाल आएगा, इसके बारे में मैं शाम को आपको अपडेट करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि शाम तक लगभग सभी मंडियों के भाव भी मेरे पास आ जाएंगे। और बड़ी खबर यह है, फिलहाल आपको दो चार दिनों का इंतजार करना चाहिए। अभी आप अपनी उपज को अपने पास रख सकते हैं, हो सकता है दो चार दिनों के बाद इसबगोल, जीरा, गेहूं के भाव आपको अच्छे मिल जाए।